Hello everyone, welcome back to my channel XriGyan. और आज हम कवर करने वाले हैं forest and wildlife resource class tenth की geography का सेकंड चैप्टर। ओके, तो देखो, पृथ्वी पर हमारे साथ साथ और भी ढेर सारे जीव जंतु रहते हैं, जिसमें से अगर सबसे छोटे जीवों की बात करें तो microorganisms हो गए, जो हमारे शरीर के ऊपर ना दिखने वाले बैक्टीरिया वगैरह हो गए। उसके बाद mosses एंड linches, जो कि एकदम मतलब घास से भी छोटी प्रजाति के पौधे होते हैं, कह सकते हो। उसके बाद banyan tree, जो कि ट्रीज की दुनिया में सबसे ज़्यादा बड़े होते हैं। उसके बाद elephant, जो कि लिथोस्फीयर पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा एनिमल कह सकते हो आप। और blue whale, जो कि पानी में पाई जाने वाली सबसे बड़ी जलीय जंतु कह सकते हो। ओके, तो this entire habitat we live it has immense biodiversity, मतलब पृथ्वी पर बहुत अलग-अलग तरह की बायोडाइवर्सिटी है। बायोडाइवर्सिटी को हिंदी में हम कहते हैं जैव विविधता, मतलब अलग-अलग तरह के जीवों का group. We humans along with all living organisms form a complex web of ecological system in which we are only a part and very much dependent on this system of our existence. मतलब हम इंसान भी एक इकोसिस्टम का हिस्सा हैं, ठीक है। इकोसिस्टम क्या होता है एक बार को एकदम शॉर्ट में समझिए कि देखो, मान लो कि एक चैन है, चैन कैसी, हिरन है, ठीक है, ये हिरन है, हिरन क्या खाती है, घास, ठीक है। घास में क्या रहते हैं, मान लो फ्रॉग्स और छोटे जीव जंतु। फ्रॉग्स को कौन खाता है, स्नेक, ठीक है। स्नेक को कौन खाता है, ईगल, ठीक है, ईगल खाता है। और डियर को कौन खाता है, लॉयन। तो अगर आपने किसी जगह, किसी जगह से सारे हिरनों को मार दिया, जितने भी हिरन थे उस जंगल में सबको मार दिया, तो क्या होगा, घास बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, राइट, घास बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। या फिर अगर आप एक काम करो, आप हिरन की जगह लॉयन को मार दो, ठीक है, हिरन की जगह हम किसको मार देते हैं, लॉयन को। जंगल से सारे लॉयन गायब। अब हिरन बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाएगा, और हिरन क्या करेंगे, जब ज़्यादा होंगी तो ये सारी घास खा जाएंगी। धीरे धीरे घास ख़त्म होगी तो फ्रॉग ख़त्म होंगे, और जैसे ही फ्रॉग ख़त्म होंगे तो स्नैक्स ख़त्म होने लगेंगे, क्योंकि ये दिख जाएंगे, इनको ईगल्स फटाफट से खाकर ख़त्म कर देंगे।
और ईगल्स अगर नहीं, ईगल्स को जब खाना नहीं मिलेगा तो ये परेशानी में आएंगे। डियर को जब घास ख़त्म हो जाएगी तब इनको भूखमरी की प्रॉब्लम होगी। और फ्रॉग्स को रहने के लिए घर नहीं मिलेगा तो ये आपके घर में घुस जाएंगे। तो इस तरह से पूरा इकोलॉजिकल सिस्टम काम करता है और इसमें इंसानों का भी एक रोल है। ओके, तो हम सबको ये चीज़ सोच समझ कर चलनी चाहिए और हमें भी इस पूरी बायोडाइवर्सिटी की, पूरे इकोसिस्टम की ख्याल रखनी चाहिए। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल देखो, plants and animals and microorganisms recreate the quality of air we breathe. पेड़ पौधे जो होते हैं वो हवा को फिर से सांस लेने के काबिल बनाते हैं। ठीक है, आपको इतना तो पता ही होगा कि पेड़ पौधे ही हैं जो ऑक्सीजन छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। ठीक है, the water we drink and the soil that produce our food without which we can not survive. जिस ज़मीन पर हम अपना अनाज उगाते हैं, ठीक है, जो पानी हम पी रहे हैं, इस, इन सब के बिना हम कैसे जी सकते हैं? संभव ही नहीं है। Okay, forest play a key role in ecological system. Ecological system में जंगल एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और ये हम सबको अच्छी तरह पता भी है। अब यहाँ देखिए, बायोडाइवर्सिटी और biological diversity is immensely rich in wildlife and cultivated species. Okay, चलो ये बाद में देख लेंगे, यहाँ देखते हैं थोड़ा सा। फ्लोरा एंड फोना का मतलब आपको I hope कि अच्छे से पता होगा। फ्लोरा मतलब प्लांट्स और फोना मतलब एनिमल्स। तो flora and fauna means plants and animals. Okay, flora and fauna means plants and animals. और आप अपने आसपास अगर देखोगे तो आप आराम से कुछ जानवर देख सकते हो, जैसे कि हमारे घर में cats, dogs, horse, cow, buffalo, ये तो शहरों में भी देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप आसपास देखोगे तो दिख जाएंगे। इनफैक्ट अगर भारत की बात करें तो विश्व के सबसे रिचेस्ट कंट्रीज़ में से माना जाता है, लेकिन पैसे के टर्म पे नहीं, जीव जंतुओं के टर्म पे, biological diversity के टर्म में। मतलब भारत में जैव विविधता बहुत अधिक है अन्य देशों की तुलना में। यह one of the richest country मानी जाती है। ठीक है, this is possibly twice और thrice the number yet the discovered. मतलब अभी तक हमने जितने जानवरों और जीवों को ढूंढा है उससे और भी कई जानवर अभी बाकी हैं। हमने जितना ढूंढा है वो सिर्फ तीन में से दो लोगों को ढूंढा है, दो जीवों को ढूंढा है, लोगों को नहीं। तो अभी भी एक परसेंट या दो परसेंट बाकी हैं।
You have already studied in detail about the extent and variety of forest and wildlife resource in India. तो मैंने बताया भी था कि क्लास नाइन्थ में हम पढ़ चुके हैं। You may have realize the importance of this resources in our daily life. Daily life में हम इसकी इंपॉर्टेंस को अच्छी तरह समझ भी चुके हैं और मैं एक बार फिर से बता भी देता हूँ कि देखो, जंगलों से हमें मेडिसिन्स मिलती हैं, ओके, साथ ही साथ हमें वुड मिलता है जिस पे पूरी की पूरी प्लाईवुड इंडस्ट्री चलती है। सेकंड, इसी वुड से हम पेपर बनाते हैं तो पेपर इंडस्ट्री भी चलती है, ओके, ठीक है। इसके बाद एयर पॉल्यूटेंट को ये कम करता है, एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करता है, ठीक है। सोइल इरोजन को कम करता है, ज़मीन के कटने की जो प्रक्रिया है, ज़मीन को नष्ट होने से बचाता है, क्षय होने से बचाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, अगर ये सारी चीज़ें नहीं होंगी तो हम सोच भी नहीं सकते। हमारे घर की आधी से ज़्यादा चीज़ें सिर्फ जंगलों से मिलती हैं, ठीक है। सो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। भारत में जितने जीव जंतु पाए जाते हैं उसमें से लगभग दस परसेंट वाइल्ड फ्लोरा, ठीक है, वाइल्ड फ्लोरा का मतलब है प्लांट्स, दस परसेंट प्लांट्स जो जंगलों में वाइल्डली रहते हैं, जिसकी हम खेती नहीं करते, ऐसे प्लांट्स, और बीस परसेंट ऐसे मैमल्स अब खतरे की लिस्ट में है, इन पर खतरा मंडरा रहा है। और कई तो ऐसी कैटेगरी में है कि अब सब गायब होने वाला है, बस अगर नहीं ध्यान दिया गया तो कुछ ही समयों में ख़त्म हो जाएंगे। देखो जैसे कि चीता है, पिंक हेडेड डक है, माउंटेन इक्वेल है, forest स्पॉटेड आउलेट है, प्लांट लाइक मधुका, ठीक है, ये वाइल्ड वैरायटी है महुआ की। वैसे महुआ से शराब भी बनती है, बट महुआ से और भी बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। बिहार में या फिर और कई जगहों पर बिहार में मतलब महुआ की रोटी बनती है, और ये रोटी ठंड के दिनों में अगर खाई जाए तो शरीर को काफ़ी हद तक गर्मी रखती है। तो ऐसे बहुत से जीव पेड़ हैं, बहुत से जानवर हैं जो अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, ख़त्म हो रहे हैं, ठीक है। No one can say how many species may have already been lost. कई जातियां प्रजातियां जो हैं वो ऑलरेडी विनाश हो चुकी हैं, उनको हम नहीं पता कर सकते कि कितनी ख़त्म हो गई। But today we can talk of only of the larger and most visible animals and plant that have become extinct. लेकिन आज की डेट में अगर कोई बहुत ज़्यादा ख़त्म होने वाला जानवर या पौधा दिखाई दे रहा है तो छोटे जानवरों की तो हम क्या ही बात करें, है ना।
अब आप यहाँ देखो, वैनिश का मतलब होता है किसी चीज़ को ख़त्म करना, ठीक है। जब कोई चीज़ नष्ट हो जाती है तब आप इसे वैनिश कहते हो। The dimension of deforestation in India are staggering. The forest and tree cover in country is estimated 79.42 million hectare. तो एस्टिमेटेड अंदाज़ा है कि देश में कितना forest है, 79.42 मिलियन हेक्टेयर। हम इसे 80 मिलियन हेक्टेयर कह सकते हैं एकदम अप्रोक्सली, ठीक है। बट ये पूरी दुनिया का 24.16% है, ठीक है। डेंस forest सिर्फ 22% है, 12% है सॉरी। ओपन forest जो सबके लिए अलाउड है, जो जाया जा सकता है जहाँ, वो 9.14% है। मैंग्रोव 0.14% है। मैंग्रोव के forest कहाँ पाए जाते हैं आप कमेंट करके बताइएगा। क्लास नाइन्थ के चैप्टर्स में हम अभी कुछ दिन पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। According to the state of forest report, the dense forest cover has increased by seven thirty thirty seven thirty seven hundred seventy five square kilometre. तो इतना साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर लगभग square kilometre dense forest increase हुआ है। However, this apparent increase in the forest cover is due to conservation measure. तो ये जो इंक्रीज हुआ है जंगलों में, ये सिर्फ हमारे कंजर्वेशन मेजर के वजह से हुआ है। कंजर्वेशन का मतलब होता है, हिंदी होती है इसकी संरक्षण। क्या होता है? संरक्षण। अगर ये भी नहीं समझ में आता तो सिंपली बचाओ, बचाव के कुछ जो स्टेप्स उठाए जाते हैं, बचाव के जो कदम उठाए जाते हैं जंगलों को बचाने के लिए, उसकी वजह से ये इंक्रीज हुआ है। ओके, चलिए let us understand the different categories of existing plant and animal species based on the international union. देखो, एक international यूनियन है जो एक लिस्ट बनाती है, वो ये बताती है कि आपके यहाँ से ये ये चीज़ें बहुत अच्छी हैं, बहुत, और आपको इसे बचा कर रखना चाहिए। ठीक है, देखो normal species कौन सी हैं, whose population level are considered to be normal, जिसकी जनसंख्या को हम मानते हैं कि हाँ इनकी जनसंख्या नॉर्मल है। ओके, जैसे कि कैटल है, गाय, बैल, घोड़ा, हाथी, ये सब, साल, पाइन, ये बैम्बू वगैरह जो हैं ये नॉर्मली हमेशा हमें मिल जाते हैं। endangered species मतलब जो अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं, अब कम मिलते हैं, ठीक है। These species which are dangered in extinction, अब ये धीरे धीरे विलुप्ति के कगार पे हैं। The survival of such species is difficult if the negative factors that have led to a decline in their population continue to operate. The example of such species are, देखो, black duck, crocodile, Indian wild ass, Indian rhino, lion, tail macaw, sorry tail macaque और सांगाई, ब्राउन एंटर डियर जो मणिपुर में पाई जाती है, इंडियन राइनो जो कि स्पेशली काजीरंगा और वेस्ट बंगाल के साइड पाए जाते हैं। तो ये अब धीरे धीरे विलुप्ति के कगार पर हैं क्योंकि इनका शिकार होता है, ठीक है। और जब किसी चीज़ का गलत तरीके से शिकार होता है, आपको एक और बात बता दूं कि जब इलीगली किसी चीज़ की hunting होती है तो उसे हम poaching कहते हैं। क्या कहते हैं? poaching कहते हैं। poaching का मतलब होता है इलीगल hunting, ठीक है। तो I hope कि आपको याद रहेगा। अब हम बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे, ठीक है। अब ये देखो, वल्नरेबल का मतलब है कि अग, अब अगर स्टेप्स नहीं उठाए गए तो ये तो मतलब एकदम ख़त्म होने वाली हैं। जो स्पीसीज एकदम विलुप्ति के कगार पर हैं, ऐसे जीव जंतुओं को vulnerable species कहा जाता है। These are species whose population has declined, population जिनकी डिक्लाइन हुई है, घटी है, level from where it is likely to move into endangered category. मतलब अब ये एंडेंजर्ड कैटेगरी से भी नीचे आ गए हैं, अब इनको एकदम कुछ सालों के बाद देखना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं? Elephant, Asiatic elephant, blue sheeps, भेड़ नीले रंग की तो मैंने भी नहीं देखी है अभी तक, गैंगेटिक डॉल्फिन, ये सब चीज़ें हैं ये अब। और rare species मतलब अब बहुत कम बची हैं, अब तो दिखाई ही नहीं देती हैं। ऐसे जीव हैं स्पेसीज विथ स्मॉल पॉपुलेशन, इनकी पॉपुलेशन क्या है? स्मॉल है, एंड मूव इनटू एंडेंजर्ड और vulnerable category in the negative factors affecting them continue to operate. Examples देखें, wild Asiatic buffalo, desert fox and hornbill. Hornbill तो सही में अब नहीं देखने को मिलते, ब्राउन हेयर भी नहीं देखने को मिलते, बियर है सॉरी। तो endemic species, these are species which are only found in some particular area, usually isolated by natural और जियोग्राफिकल बैरियर्स। मतलब ये कुछ ऐसे जीव हैं जो सिर्फ किसी एक खास पार्क या एक सिर्फ एक मतलब नेशनल पार्क वगैरह में देखने को मिलते हैं, जैसे कि निकोबार पिजन, अंडमान की वाइल्ड पिग, मिथुन इन अरुणाचल प्रदेश और अंडमान की टील। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं देखने को मिलती। और अब विलुप्त का कौन-कौन ऐसी हैं जो ऑलरेडी गायब हो गई हैं, अब इनको नहीं पाया जाता, नॉट फाउंड, ठीक है। तो इनको कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो नहीं पाई जाती हैं? देखो, पिंक हेड की डक, Asiatic cheetah नहीं देखे जाते अब, ठीक है। तो पूरी पृथ्वी पर जब कोई चीज़, कोई जीव या कोई पौधा खत्म हो जाता है तब हम उसे क्या कहते हैं? Extinct species. ओके, देखो Asiatic cheetah आखिर गए कहाँ? The world fastest land mammal, मतलब जमीन पर सबसे तेज दौड़ने वाला मैमल, मैमल उसे कहा जाता है जो बच्चे देता हो, बच्चे पैदा करता हो, उसे मैमल कहा जाता है। द चीता, चीता का साइंटिफिक नेम देख लो, ठीक है, is a unique and specialised member of cat family. तो ये किस फैमिली से बिलोंग करते हैं सर जी? कैट फैमिली से। And can move at the speed of 112 kilometre per hour. इनकी स्पीड कितनी थी? 112 kilometre per hour. The cheetah is often mistaken to be a leopard. Cheetah को कभी-कभी लियोपार्ड की तरह भी देखा जाता था और सेम टू सेम चीता लियोपार्ड की तरह ही लगते हैं, ठीक है। Its distinguishing mark are the long tear drop shaped lines on each side of the nose. इनके नाक के पास एक अल-, अ, निशान होता था जिससे इन्हें देखा जा सकता था, ठीक है। 20वीं शताब्दी तक cheetah were widely distributed throughout Africa and Asia. Today the Asian cheetah is nearly extinct due to a decline of available habitat and prey. मतलब इनके रहने के लिए घर ही नहीं बचा, जहां इनको रहना चाहिए था वहां हम लोगों ने अपनी फैक्ट्रीज बना दी, घर बना दिए, पार्क बना दिए, तो इनके रहने की जगह ख़त्म हो गई है, ठीक है। तो इनको 1952 में ही डिक्लेयर कर दिया गया एक्सटिंक्ट, ठीक है। What are the negative factors that cause such fearful depletion of flora and fauna? ऐसा क्या हो सकता है अगर ये चीज़ें पृथ्वी से गायब हो जाएं या एक्सटिंक्ट हो जाएं तो, तो क्या होगा? देखो, अच्छा ये कौन सा फूल है, आप थोड़ा सा एक बार मुझे कमेंट करके बताना अगर आपने इसे देखा है, जानते हो, ठीक है, तो आप बताना।
वैसे मैंने इस बर्ड को भी अभी तक नहीं देखा है, तो अगर आपने कहीं इस बर्ड को देखा है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। वैसे ये बिच्छू है, बिच्छू को तो हम लोगों ने देखा है, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं कमेंट करके बताना, देखते हैं कि आप बता पाते हो या नहीं। वैसे अब ये भी विलुप्ति के कगार पर आ गई है। और कौन-कौन से जानवर हैं यहाँ देखो आप, ठीक है। चलो अब यहाँ देखते हैं। A resource obtaining directly and indirectly from the forest and wildlife. हमें जो कुछ भी डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप में wildlife, जंगलों, जंगली जीव और जंगली पौधों से मिलता है उसे देखते हैं। Wood, barks, leaves, rubber, medicine, मतलब लग, लकड़ियाँ, पत्ते, रबर, मेडिसिन, डाइज यानी कि अलग तरह की कलर होते हैं। फूड भी मिलता है, जैसे कि अलग अलग तरह के फ्रूट वगैरह आते हैं ना। फ्यूल मिलता है, लकड़ियाँ जलाने के काम भी आती हैं। फोडर यानी कि खाद एक तरह का कह सकते हो आप, फोडर एंड मैनुअर को, etcetera. So it is we our self who have depleted our forest and wildlife. तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि हम ही सबसे बड़े रीज़न हैं जंगलों के डिप्लीशन का, जंगलों के कटाव का। ओके, ये देखो, Indian forest was during the colonial period. Colonial period, period पे forest एंड कॉलोनियलिज्म पे एक पूरा चैप्टर है, अगर आप चाहें तो उसको इंटरेस्टेड हो तो जाके देख लीजिएगा, हमारे चैनल पे अवेलेबल भी है। Due to expansion of the, देखो मैंने बताया था ना कि रेलवे जब बनाया अंग्रेजों ने तो उसमें ना एक स्लीपर यूज होता था, मतलब ये रेलवे लाइन है और रेलवे लाइन के बीच में ये लोग लकड़ियों के पट्टे बिछाए जाते थे। आपने पहले अभी भी कहीं-कहीं देखा होगा। तो ये लकड़ियों के पट्टे अगर पूरा जहाँ तक रेलवे लाइन फैली है वहाँ तक हर जगह बिछाई जाए तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी लकड़ियाँ लगी होंगी। ओके, तो रेलवे का एक्सपांशन हुआ तब भी लकड़ियों का कटाव हुआ। हमने खेती के लिए भी कितनी ज़मीनें साफ़ कर दी। एग्रीकल्चर और कमर्शियल के मतलब है कि कई सारी फैक्ट्रियाँ लगती हैं ज-, जंगलों में, फ्रूट्स के लिए, हनी के लिए, प्लाईवुड के लिए, पेपर के लिए, ठीक है। उसके बाद scientific forestry and mining activities, ठीक है। तो जब कहीं मान लो कि कोयला या फिर कोई खनिज लवण मिल जाता है, अबरक वबरक, तो क्या होता है कि उस जगह को लोग अपने कब्जे में ले लेते हैं, उस जगह को साफ सफाई करके वहाँ कैंप्स बना दी जाती हैं और फिर वहाँ से कोयला, कोई और मिनरल्स आती हो तो वो भी निकाल दिया जाता है। तो ऐसे में उन जंगलों की बुरी हालत हो जाती है, जीव जंतुओं को दिक्कत होती है। देश की आज़ादी के बाद आफ्टर इंडिपेंडेंस एग्रीकल्चरल एक्सपांशन बढ़ा, क्योंकि खेती के लिए ज़मीन चाहिए थी, पॉपुलेशन बढ़ रही थी, ठीक है, जिससे क्या हुआ, जो कि एक बहुत बड़ा मुख्य कारण बना जंगलों की डिप्लेशन का। उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ अस्सी यानी तीस सालों में जब forest सर्वे हुआ तो छब्बीस हज़ार दो सौ स्क्वायर किलोमीटर का जंगल कन्वर्ट हो गया किस चीज़ में, एग्रीकल्चरल लैंड में। जहाँ पहले जंगल था अब वहाँ क्या हो रहा था, खेती हो रही थी। स्पेशली जो ट्राइबल बेल्ट्स है, जहाँ ट्राइबल लोग रहते हैं, specially in the north eastern and central Asia, north east और सेंट्रल एशिया में ये ज़्यादा हुआ, ठीक है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी इसका एक रीज़न रहा, मैंने बताया है आपको शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या होता है। मोस्टली ये पहाड़ों पर किया जाता है और पहाड़ को काट कर, पहाड़ों को काट कर कुछ ऐसा शेप दे दिया जाता है, ठीक है। अब इस पर क्या किया जाता है कि इस जगह के सारे पेड़ पौधों को जला दिया जाता है और यहाँ जला कर छोड़ दिया जाता है कुछ समय के लिए, और वहाँ की राख जब मिट्टी के साथ अच्छे से मिल जाती है तब वहाँ खेती की जाती है। और दो चार साल खेती करने के बाद लोग क्या करते हैं, यहाँ से उठकर यहाँ चले आते हैं, यहाँ से उठ के यहाँ चले आते हैं, और फिर दस बीस सालों के बाद इस जगह पर दोबारा जब अच्छी तरह जंगल हो जाते हैं तो फिर से आ जाते हैं, जंगलों को जलाते हैं और फिर से खेती करते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या है। ओके, ठीक है, एक सेकंड। तो झूम खेती या फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन एक ही बात है, इसको स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए forest policies to be blamed, क्या हम forest मतलब जो अंग्रेज आए थे हमारे देश में, हम उनको दोषी ठहरा सकते हैं हमारे देश में जो मतलब जंगलों के साथ कटाव हुआ बुरी तरह से उसको, तो ऐसा कह सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि रेलवे उस समय देश आज़ाद होता तो भी रेलवे की स्लीपर्स के लिए हमारे पास लकड़ियों का ही एक ऑप्शन था, तो अगर हम भी लगाते तो लकड़ियाँ तो लगाते ही। कुछ बेसिक कामों के लिए जो लकड़ियाँ यूज होती थी वो होती ही थी, राजा महाराजा शिकार करते ही थे। हाँ, दिक्कत ये हुई कि अंग्रेज़ों को उनके देश में लकड़ियाँ नहीं मिल रही थी शिप बनाने के लिए। तो शिप के लिए मजबूत लकड़ियाँ और टिकाऊ लकड़ियाँ चाहिए थी, तो वो लोग इस चीज़ को इंडिया में ढूँढने लगे और इंडिया से लेकर जाने लगे। तो ये एक उनका रीज़न था। कई हद तक हम अंग्रेज़ों को इस मामले में दोषी कह सकते हैं, लेकिन पूरी तरह आप सिर्फ अंग्रेज़ों को दोष दें कि हमारी कोई गलती नहीं है तो ऐसा नहीं है, थोड़ी बहुत गलती हमारी भी है। ठीक है, ये देखिए, teak monoculture has damage the natural forest in South India. क्या होता है कि हमें एक तरह का पौधा चाहिए, ठीक है, जो कुछ इस तरह का हो, कुछ इस तरह का हमें पौधा चाहिए, जो मान लो कि हमें क्रिकेट के बैट के लिए पौधा चाहिए, और वो तो क्या करते हैं कि वहाँ के जंगलों को काट कर और सिर्फ एक तरह का पेड़ लगाया जाता है। तो आपने बाकी वहाँ के जंगलों को काट दिया, वहाँ आपने अपना इंटरवेंशन शुरू कर दिया, आपने वहाँ इंटरफेयर करना शुरू कर दिया, तो वहाँ के जो नेचुरल जीव जंतु हैं, जो पेड़ पौधे हैं, वो तो आपने नष्ट कर दिए, राइट। देखो तो लार्ज स्केल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, जब कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होता है तब भी दिक्कत होती है। जैसे मान लो ये एक नदी है और नदी के पास आपने बांध बनाया, तो बांध के लिए इतना सारा एरिया तो आपने पानी के स्टोरेज के लिए रखा, तो पानी के स्टोरेज के लिए आसपास का जो इलाका था, ये जहाँ जंगल वंगल सारे तो आपने नष्ट कर दिए ना, ये तो आपने जंगल वंगल सारे यहाँ के नष्ट कर दिए। तो इसी तरह से कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स होता है तो और भी ढेर सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स होते हैं। कहीं यूनिवर्सिटी बनानी है तो कहाँ बनाओगे, हमारा घर तोड़ के तो आप बना नहीं सकते, तो आप शहर के आसपास जो भी जंगल होगा उसे काट कूट के क्या करोगे, यूनिवर्सिटी और कॉलेज बनाना शुरू करोगे, ठीक है। तो इससे क्या होता है, loss of forest. Since 1951 over 5000 square kilometre of forest was cleared for the river valley projects. मैंने बताया था ना कि नदियों के ऊपर बांध परियोजना चलाई जाती है, तो उस बांध को बनाने के लिए हमें जंगलों को साफ करना पड़ता है, और 5000 स्क्वायर किलोमीटर तो सिर्फ रिवर वैली प्रोजेक्ट के लिए यूज किया गया है, और ऐसा प्रोजेक्ट्स अभी भी चालू है, ठीक है। इसका एक एग्जाम्पल देख सकते हो आप, Narmada Sagar project in Madhya Pradesh which would in inundate forty thousand hectare of forest. Forty thousand hectares को प्रभावित करेगा यह नर्मदा सागर प्रोजेक्ट। इसके साथ ही माइनिंग, माइनिंग को आप क्या कह सकते हो हिंदी में, खुदाई कह सकते हो एक तरह से।
जिसमें खदानों से कोयला और मतलब मान लो कि लोहा, अलग-अलग तरह के मिनरल्स निकाले जाते हैं, ठीक है। लेकिन ये भी फॉरेस्टेशन करते हैं, क्योंकि अगर मान लो कि ये ये एक जंगल है और आपको यहाँ पर कोई चीज़ मिल गई तो सबसे पहले तो आप एक रास्ता बनाओगे, तो यहाँ का जंगल आपने इफेक्ट कर दिया, ये वाला जो जंगली जंगल का जगह था। साथ ही साथ ये पूरा इलाका आप साफ करोगे, यहाँ पर कैंप्स लगाओगे, मशीनरी बिठाओगे, ठीक है। तो आपने इतना बड़ा इलाका तो कम से कम अफेक्ट कर ही दिया। तो इसी तरह से डिफॉरेस्टेशन होता जाता है, ठीक है। वेस्ट बंगाल में बक्सा टाइगर रिजर्व है और ये सीरियसली खतरे में है, सिर्फ इसलिए क्योंकि डोलोमाइट की माइनिंग होती है यहाँ पे। यहाँ डोलोमाइट की माइनिंग की वजह से ये टाइगर रिजर्व बेचारा खतरे में आ गया है। It has disturb the natural habitat to many species and block the migration route of several others, ठीक है। ग्रेट इंडियन एलिफेंट्स भी यहाँ रहती थी और इनको भी तकलीफ होगी। तो आपने देखा कि हमारे इंटरवेंशन, हमारी इन आ, मतलब इंटरफेरेंस की वजह से जंगलों की कितनी बुरी अवस्था हो जाती है, ठीक है। मैनी फॉरेस्टर्स एंड एनवायरमेंटलिस्ट, जो जंगलों से प्रेम करने वाले लोग हैं, जो वातावरण के बारे में अच्छी समझ रखते हैं, ऐसे लोग कहते हैं कि greatest degrading degrading forest behind the depletion of forest resource are grazing and fuel wood collection. Fuel wood collection का मतलब होता है कि आप लकड़ियों को खाना बनाने के लिए या फिर किसी चीज़ के जलाने के लिए यूज करो। अगर चराने के लिए चरवाहे किसी जंगल को यूज करें। Though there may be some substances in their argument, yet the fact remains that the substantial part of fuel fodder demand is met by leaping other than by felling entire trees. The forest ecosystem are repositories of the some countries' most valuable forest products, minerals and other resources that meet the demand of rapidly expanding industrial urban economy. तो देखिए, लकड़ियाँ भी हमारे लिए ज़रूरी हैं, फर्नीचर वगैरह आप से लेकर क्रिकेट के लिए बैट हो चाहे नाव हो, बहुत सारी चीज़ों में लकड़ियों की ज़रूरत पड़ती है। तो लकड़ियों का इस्तेमाल करना भी है, ठीक है, और जंगलों को भी बचाना है। साथ ही साथ मिनरल्स में कोयला, केरोसिन, तेल और बाकी तरह के खनिज जैसे कि अबरख हो गया, आयरन हो गया, स्टील हो गया, ये सारी चीज़ें निकाली तो जाती हैं, मिनरल्स तो माइन करके निकाले जाते हैं, राइट। तो ये जो चीज़ें हैं आखिर कहीं ना कहीं हमारी forest को इम्पैक्ट तो करती हैं, प्रभाव तो डालती हैं।
These protected areas thus mean different things to different people. Therein lies the fertile ground for the conflicts. The Himalayan yew in trouble. अब ये देख लेते हैं। इस मेडिसिन, देखो ये हिमालयन यू जो है एक मेडिसिनल प्लांट है, इससे दवाइयाँ बनाई जाती हैं, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में यह पाया जाता है, अरुणाचल प्रदेश में भी पाया जाता है, ठीक है। और इसमें जो एक केमिकल पाया जाता है उसको कहते हैं टैक्सोल, और ये बार्क या फिर नीडल्स के थ्रू, मतलब छाल से या फिर सुई के थ्रू उससे निकाल लिया जाता है। ये उनकी जड़ों में रहता है और उससे निकाल लिया जाता है, ओके। और यहाँ देखो आप एक चीज़ देख लो कि लोग, अ, जंग, आप कभी अगर किसी गांव वगैरह में जाओ तो वहाँ के लोग जंगल जाते हैं और इस तरह से घास वगैरह काट कर अपने गाय बैलों के लिए लेके जाते हैं, ठीक है। ठीक उसी तरह यहाँ महिलाएं देखो आप जंगली सामान बेचने आई हैं अलग-अलग तरह के। स्पेशली अगर आप कहोगे तो हमारे मार्केट में भी ये चीज़ें मिलती हैं कुछ हद तक। तो जंगलों के होने से हमारे देखो यहाँ लकड़ियाँ लेकर जा रही हैं, घास वगैरह लेकर जा रही हैं, ताकि ये महिला जो है ये लकड़ी लेकर जा रही है और ये घास लेकर जा रही हैं ताकि घर पे जलावन के रूप में खाना पकाने के लिए यूज कर लिया जा सके, और ये आप जीव जंतुओं को खिलाने के लिए यूज करती हैं, ओके। अब देखो, और वो दवा जो है वो कैंसर को ट्रीट करने के लिए यूज होती है। The drug is now the biggest selling anti cancer drug in the world. और ये जो दवा है ये बिगेस्ट मतलब सबसे ज़्यादा सेलिंग होने वाली दवाओं में से एक है जो कैंसर के इलाज के लिए यूज होती है। The species is under great threat due to over exploitation. अब सबको पता है कि ये बहुत महंगा बिक रहा है, बहुत वैल्यूएबल है, तो सबने इसको खोज खोज कर तोड़ तोड़ कर कलेक्ट करना शुरू कर दिया। और इससे क्या हुआ कि ये जो प्रजाति थी पौधे की ये पूरी तरह गायब होने लगी, ठीक है। दस सालों में थाउजेंड्स ऑफ हजारों पौधे क्या कर दिए गए, सुखा दिए गए। क्यों? क्योंकि आपने इसके जड़ को कोड़ कोड़ कर, जब आप किसी पेड़ का, किसी भी एक पेड़ का अगर आप जड़ ही काट दोगे तो क्या होगा, सूखेगा ही ना पेड़, राइट। आप जीव जंतुओं के रहने की जो घर है उसको नष्ट कर रहे हो, उनका शिकार कर रहे हो। मैंने poaching के बारे में बताया था, इलीगल hunting, ओवर एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हो, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा आप किसी चीज़ का यूज कर रहे हो। पॉल्यूशन हम फैला ही रहे हैं गाड़ियों से और कई तरह से। Poisoning and forest fires are factors. तो जब भी आपसे कुछ पूछा जाए कि जंगलों के डिप्लेशन का कारण क्या है, तो एकदम सिंपल देखो, आप यहीं लिख सकते हो, habitat destruction, hunting, poaching, over exploitation, environmental pollution, poisoning and forest fires are the some factors which had led to the decline of India's biodiversity. और ये पक्का कि कोई ना कोई क्वेश्चन पूछेगा कि इंडियन बायोडाइवर्सिटी की डिक्लाइन का रीजन बताओ, और आपको पांच रीजन तो मैंने ऊपर बता दिए, ठीक है। Other important causes of environmental destruction are unequal access. सबके पास समान अधिकार नहीं है जंगल में जाने का। Inequitable consumption of resources and differential sharing of responsibility for environmental wellbeing. जंगलों को बचाने की जो जिम्मेदारी है वो बहुत कम लोगों के पास है, जबकि जंगलों को यूज करने की जो है वो बहुत ज़्यादा लोगों के पास। Over population in third world country. हम आपको ऑलरेडी पता है कि भारत विश्व की दूसरी सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री है चाइना के बाद। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है, क्योंकि ज़्यादा लोग मतलब रहने के लिए ज़्यादा जगह, खाने के लिए ज़्यादा अनाज, ठीक है, ज़्यादा कुर्सियाँ, ज़्यादा घर और ज़्यादा सा-, सामग्री और ज़्यादा सामान के लिए क्या होगा, ज़्यादा environmental degradation. However, an average American consume 40 times more resource than an average Somalian. तो अगर हम सोमालिया के लोगों को अमेरिका के लोगों से कंपेयर करें, तुलना करें, तो 40 टाइम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं अमेरिका के लोग। The richest 5% of Indian society probably cause more ecological damage because of the amount they consume. मतलब जो भारत के 5% रिच लोग हैं ये ज़्यादा डैमेज करते हैं इकोलॉजी को गरीबों से। क्यों? क्योंकि इनकी डिमांड ज़्यादा है। ओके, इनकी डिमांड ज़्यादा है। द पुअरेस्ट 25%, 25% गरीब करते हैं तो 75% अमीर करते हैं, ठीक है। The former share minimum responsibility of environmental wellbeing, और रेस्पॉन्सिबिलिटी मिनिमम है। The question is who is consuming what, from where and how much. सवाल ये है कि कौन कंज्यूम करता है, क्या कंज्यूम करता है, कहाँ से कंज्यूम करता है और कितना कंज्यूम करता है। क्या आपको पता है कि over half of India's natural forest, आधा से ज़्यादा जंगल आज ख़त्म हो चुका है। ठीक है, वेटलैंड्स धीरे धीरे ड्रेन आउट हो गए। सत्तर प्रतिशत तक जो सतह के नीचे का पानी था, ग्राउंड वाटर था, वो ख़त्म हो चुका है और सरफेस पर जो नदियों में पानी है वो प्रदूषित हो चुका है। ठीक है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि क्या दशा है। ठीक है, आई होप कि आपको ये यहाँ तक अच्छे से समझ में आया होगा। आपकी कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, ओके, या फिर हमारे इंस्टाग्राम XriGyan पर आप टेक्स्ट भी कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल बटन को दबाना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे इसके सेकंड पार्ट में, तब तक के लिए have a great day, keep studying, keep growing.